फ्रेंड्स, ये गाड़ी है tata intra V ten B S six और इस गाड़ी में जो प्रॉब्लम है, ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में एस सी एस सिस्टम फॉल्ट और check engine light continuous blink कर रही है।
क्लच दबाओ।
और साथ ही साथ इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में पुअर ग्रेड डेफ और इंजन स्टार्ट डिनाइड का मैसेज हो रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम स्कैन टूल को कनेक्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या फॉल्ट कोड है। तो फ्रेंड्स, स्कैन टूल को कनेक्ट करने से पहले हमें गाड़ी की डिटेल्स को फिलअप करना होगा। तो सी वी प्लेटफॉर्म में bs6 सेलेक्ट करेंगे, व्हीकल प्लेटफॉर्म में S C V, fuel type में डीजल और फ्रेंड्स ये eight hundred C C Intra है तो हम इसको आठ सौ सी सी सेलेक्ट करेंगे और वी सी आई टाइप में वी कनेक्ट, क्योंकि हम गरुड़ा हार्डवेयर इस्तेमाल कर रहे हैं। ओके, और इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और इंजन मैनेजमेंट सिस्टम के स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें जो फॉल्ट कोड है, urea level low warning zero, urea level low warning one, urea level low warning two, urea quality sensor concentration too low error, S C R system fault, vehicle shut off, restart denied. और फ्रेंड, जब भी आपकी गाड़ी में कुछ इस प्रकार के फॉल्ट कोड आए तो सबसे पहले आपको क्या करना है, व्हीकल पैरामीटर में आना है और यहाँ आपको कुछ पैरामीटर सेलेक्ट करने हैं जिसमें urea remaining kilometre, DEF level और यूरिया कंसनट्रेशन, कुछ पैरामीटर उनको सिलेक्ट करना होगा और चेक करना होगा। तो सबसे पहले हम सिलेक्ट कर लेते हैं urea remaining kilometre, S C R control by S C R और urea level in M M और यूरिया लेवल इन लीटर और यूरिया कंसनट्रेशन। इन पैरामीटर को सिलेक्ट करेंगे और स्टार्ट पर क्लिक करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसमें urea remaining kilometre friend zero है, जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। और एस सी आर कंट्रोल में बाई एस आर ये ट्रू लिख के आ रहा है, ये फॉल्स होना चाहिए। और urea level in M M और लीटर ये तो सही है, बाकी इसका जो यूरिया कंसनट्रेशन है वो बहुत कम है फ्रेंड्स। यदि आपका डैफ कंसनट्रेशन अगर तीस से कम होगा और छत्तीस से ज़्यादा होगा तो भी गाड़ी में पुअर ग्रेड डेफ का मैसेज होगा। ओके, तो सबसे पहले फ्रेंड्स गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए इसके यूरिया रिमेनिंग किलोमीटर हैं, इनको हमें बढ़ाना होगा। और इनको बढ़ाने के लिए सबसे पहले S C R inducement mode में जाएंगे और यहाँ से इसे सिलेक्ट करके रीसेट कर देंगे। जैसे ही फ्रेंड्स ये रीसेट सक्सेसफुल होगा, ओके, तो यूरिया रिमेनिंग किलोमीटर वाले जीरो फॉल्ट कोड है वो मेमोराइज हो जाएगा। तो आइए देख लेते हैं।
तो जैसे आप देख सकते हैं पहले जो फॉल्ट कोड पाँच आ रहे थे कंफर्म में, अभी वो सिर्फ तीन रह गए। तो यहाँ हम ऑल डी टी सी सेलेक्ट कर लेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, और उसके साथ साथ इसमें बहुत सारे मेमोराइज फॉल्ट कोड भी हैं। इन फॉल्ट कोड के ऊपर भी हम काम करेंगे, देखेंगे कि किस वजह से फॉल्ट कोड जनरेट हुए। ओके, तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम व्हीकल प्लेटफॉर्म में आपको दिखा देता हूँ कि इसके जो यूरिया रिमेनिंग किलोमीटर हैं वो कितने हुए हैं। तो यहाँ मैं इसके पैरामीटर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अभी यहाँ पहले ज़ीरो आ रहा था, अब वो पचास हो गया है रीसेट करने से। और फिर से हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखेंगे गाड़ी स्टार्ट हो रही है कि नहीं हो रही।
क्लच दबाओ।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं अभी ये गाड़ी स्टार्ट है। ओके, और बाकी इसमें S C S system fault की लाइट जो है कंटिन्यूस ब्लिंक कर रही है अभी भी। तो यहाँ पैरामीटर स्टॉप करके फिर से फॉल्ट कोड को मैं आपको दिखा देता हूँ। फ्रेंड्स, इन तीन फॉल्ट कोड को हटाने के लिए सबसे पहले आपको यूरिया क्वालिटी सेंसर वाले फॉल्ट कोड पर काम करना होगा। यदि आपका डेफ का कंसंट्रेशन काफ़ी लो है तो आपको डेफ चेंज करना पड़ेगा। ओके, और उसके बाद गाड़ी को कुछ टाइम के लिए जैसे ही आप रन करोगे तो ये जो फॉल्ट कोड है urea level low, warning zero और वार्निंग वन, ये भी ऑटोमेटिक चले जाएंगे। ओके, ये जब ही जाएंगे जब आप इस यूरिया क्वालिटी सेंसर वाले फॉल्ट कोड पर काम करोगे।